नमस्कार आप देखरें न्यूस वल इलिया आपके साथ मैं हूं का जो नरायन शुरवात करेंगे खबरों की इसी हम योगी आदेतनाद गुरकपुर कालीबाडी के संथ महिलनाद को देखने के लिए पहुँचे बतादे कि बिमार संथ महिलनाद को लखनो के श्याम प्रसाद मकरजी अस्पताल में भट्टी कराए गया है फिजवाब मामली में सुप्रीम कोट के दोनों दजो की राय अलग-अलग सामने आ रही है बतादे कि न्याय मूर्थी हिमंद गुप्ता ने अपेल खारीच कर दी तो वहीं जुस्टेस धूलिया ने कहा है कि मैंने करनाटक हाई कोट के आदेश को रध कर दिया और सरकार ये आदेश को रध कर दिया बतादे कि हिजवाब मामली में सुप्रीम कोट का अलग फैसला और सीजी आई के सामने रखा जाएगा जिसको लेकर तमाम प्रतिक्रियाई भी सामने आ रही है हम शूरू से इस बात को कह रहे हैं कि हिजवाब हमारा फंडमेंटल राइट और हमारा मझहबी ही हक है और यही बात आज जिस्टिस धूलिया साहब ने भी अपने फैसले में कही है और मुझे लगता है कि जस्टिस ढूलिया सहाब ने जो बाते कहीं है वो आइन कानून के मताबिक और सम्मिधान के मताबिक है और हिजाब के तालुक से यकीनी तोर पर इन बातों को कती तोर पर नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है हिजाब का तालुक मदहब से भी है और हमारे बन्यादी हुकूक से भी है और हमारा बन्यादी मकस्द यही है कि बच्चेवों को आला से आला तालीम से अरास्ता किया जाए हमारे देश में दो तरह की सोच है एक कट्रपंती सोच है जो एक विशेश दल से जुड़े लोगों की है और वो कटरपंती सोचे कहती है कि स्कूलों में जो मुस्लिम बच्चिया है वो हिजाब पहिन कर नहीं आ सकती बेन लगना चाहिए और जो सेकुलर सोच है सेकुलर से मतलब मैं मुसल्मानों की खाली बाद नहीं कर रहा हूँ उसमें हिंदू भी है, सिख भी है, इसाई भी है, जैन भी है बहुत भी है जो सेकुलर सोच है देश की वो यह कहती है कि सब धर्मों के लोगों को अपने धर्मों और अपनी मर्जी से चलने का अधिकार है जो हमारे भारत समिधान में है अभी जो फैसला आया दो जजों की बेंच ने दिया उसमें जस्टिस गुपता ने जो फैसला दिया है वो फैसला वो जो देशी कट्रपंती सोच है वो लोग खोश है कवर करें ना करें लेकिन एजुकेशन की रास्ते में कोई रुकावटे नहीं डालनी चाहिए और इन तमाम बातों को हम लोग वेलकम करते हैं और जिस तरीके से मामला लाजर बेंच को रिफर किया गया है तो हम लोग यह एक्सपर्ट करते हैं जिलाप्रशासन के सामनी अभी चनौती है कि लोगों को तेजी से मदद पहुचाई जाए वह लोगों को कहना है कि उन्हें जल से जल मदद दी जाए सारी ग्रहस्ती और अन्य चीज़े बार के पानी में डूब गई है और खराब हो गई है एनेच 730 अभी खुला हुआ है बहनुका बगवन शुड़ू हुआ है यहां भी बहुत परेशानी आ जी हैं सब बहुत जादा बार आगी थी तो बार के उज़े से सब घर दूब गया है जूब दूबी पढ़े थे सब जो सार सामान हमारा था सार सामान सब डूब पढ़ा है सब बहर आए ऐसे पानी में ना खाने पानी के ना समस्थे बहुत जादा बढ़ गई है ना बच्चे उट्से सब भूगे रोर मर रहते सब अना को यहां पर ना खाना ना पानी ना खुछ भी नहीं आया थे ना खाना पानी आया ना कुछ नहीं आया का लिए इसे हम सब किसी साब से काटे हैं बीना पनी का उसमें सब गुजादा मिले स्कुलिए लखनों में एक मामला सामने आया है जहां गोमती नदी में अधिवक्ता के छलांग लगाने का यह पूरा मामला बताये जा रहा है बताये भी जा रहा है कि ब्रिज पर बाइक खड़ी कर अधिवक्ता ने चलांग लगाई है वही रहागिरों ने घटना की सुशना पुलिस को दी मौके पर पहुंची पुलिस मामले की जाच पर टाल में जुट गई है लगता चार दिनों से बारिश होनी की वज़े से मादुर्गा मूर्टी का विसर्जन कमिटी के द्वारा नहीं कर पाए और आज विदिवत धूमधाम और हर्शरलास के साथ दुर्गा मा का विसर्जन नगर के कहीं शेत्रों का दौरा करते वे धर्णग जलाशिम मादुर्गा का विसर्जन किया गया एतुरान नगर पंचार शेर्में सीमा सरकार ने कहा कि लगाता चार दिनों से बारिश होने के वज़े से विशाल जन की प्रक्रिया नहीं हो पाई थी आज दूप निकली विदिवत धूमधाम के साथ पिसर्जन किया गया आज मा का विशर्जन है जिसमें की पानी में बहाई जाता है और सभी मा के कामना को लेके जो हमारे हमारे मा हमें शुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पता दे कि यूपी शाष्ण के प्रमुक सच्छे प्रिकिश्चा सिक्षा विभाग अलुक मार द्वारा जनपत बलंशेयर में निर्मान अधीन कल्यार सिंग राज के मेडिकल कॉलेज के भवलों का स्थालेन दिरिक्षण किया गया उन्होंने निर्मान कारे की डिपियार के अधार पर कराय जो रहे कारे की जानकारी हासल करते वे कहा कि निर्मान कारे को गुर्वत्ता के साथ फूर किया जाए सुनिए क्या कुछ कहा इमरज़ेंसिय में जैसे तीनवेट का इनिट पर कहा हैोट है जैसे एमरज़ेंसिय में जेख सिसफ हाठ वेट तो अब हमें अपने अस्पताल को री अरेंज करते मेडिकल कॉलेज के तरीके से उस रेंज देदा है ताकि इंस्पेक्शन ना पेलना हूँ हम ने ये सज्जेट किया है कि जो CMS जो यहां के हैं और रानाचार जो CMS साथ से भी रेंज हुआ है वहीं लखनओं के ग्रामिंटाना महिलाबाद में प्रेमी जोडे के साथ मारपीट का एक वीडियो बारल हुआ है दबंगोंने प्रेमी जोडे को जम कर पीता है बताये जोरा कि प्रेमी जोडे पर अचानल दबंग हमना वर हो गए इतना ही दबंगों ने गाले गलोच और मारपीड करते वे प्रेमी यूगल का वीडियो भी बनाया वहीं पुलिस द्वारा चार लोगों पर कारवाई की गई है Mais Groads बिलर्स इंडिया फैक्री के प्रबंदध के खिलाफ श्रमिक कई आरुप लगाते वे फैक्रीगेड के सामने जौकर नारे बाजी की दौरान करमचारी ने आरुप लगाये कि फैक्री प्रबंदध के द्वारा करमचारィों से तन्खा तै किया गया था लेकिन श्रमिकों को तै किये गए तन्ख़ा कम करके दी जा रही है साथी करमचारियों का फैक्टरी के भीतर कोई सेफटी भी नहीं है यानि कि जो चीजे अलोट होती हैं वो भी उन्हें नहीं मिल रहा है जिससे करमचारियों के वेल्डिंग करते वक्त हाथ पैर जलते हैं तो ऐसे आरोप करमचारियों लगाए हैं उसके बाद धरना प्रदर्शन ठरणने लगे पानी लगा लो आक में सही हो जाएगा लेकिन असा कुछ नहीं है जैसे दबाई मैंगने जाओ नहीं है मुलाब गाट के हैं पर आओ कि हमें गेट पाच दे तो घर में प्रवला में उस दिन मेरे घर मेरे तवेट खराता मेरे पापा के हाथ टूट गए मैंने बोला मेरे को गेट पाच चीये मेरे घर में प्रवलाब में अकेला भाई हूँ पेली भी पेक बुजर्ग महिला ने अपने ही भतीजे पर धोका धड़ी कर लाखो रुपे की कीमत के मकान का बेनामा कराने कारूप लगाया बुजर्ग महिला ने इस मामले के लिए की शिकाय स्थानिया थाने सहित, स्पी, पेरिभीट और डीम को भी दी है पर मामले में अब तक कोई कारवाई नहीं की गई जिसको लेकर बुजर्ग महिला दर बदर की ठोकरे खाने को मजबूर है मैंपुर्थाना, बर्णाहल और स्वाक टीम ने अवयद श्रष्टर फेक्टरी का भंड़ा फोड़ किया पुलिस ने अवयद हतियार की फेक्टरी संचालक राकेश को एक दरजन तमंची और अवयद श्रष्टर बनाने के उपकरन सहीद की रफतार किया है गोरक दंदे में सरलिप तेक अन्या भुक्त रवी बंजारा मौके से पुलिस को चक्मा देकर फराल हो गया वहीं अवयद श्रष्टर फेक्टरी का खुलासा करने वाले पुलिस टीम को पुलिस अधिक्षा कमलेश देक्षित में दस हजार रुपे का प्रुसकार देने की खोश्रा की है आज बर्नाहल पुलिस और स्वाड टीम द्वरा एक अवयद सस्त्र फेक्टरी जो राकेश पुत्र राम रूप द्वरा संचानित क्या रहा था पकड़ा गया इनके कबजे से तेरा तमंचे बरामद हुए सस्त्र बनाने के सारे उपकरण बरामद हुए और इसके साथ एक रभी बंजारब है वो मौके से फरार हो गया जिसकी तराश की जा रही है यहां वो लेखनी है कि यह पहले में भी राकेश भावयद सस्त्र फेक्टरी में जेल जा चुका है इस बुरे शेह में थाना गुलावची पुलिस की बाइक सवार बदमाशर से मुर्भेड हो गई बता दें कि क्रोस फाइलिंग में गैंक्स्टर एक्ट में बांची चल रहे है अपराधी मुनफैद उर्फ भुट्टो का घायल अवस्ता हमें अस्पताल में फट्टी कराया गया बता दें कि आरूपी के पास है वाई दस लहा कार्टूस और एक बिना नंबर किया अचाना पुलीस को देखकर इसापूर की तरफ गांव की तरह मुड़ गये और फारे पुलिस ने उसका पीछा किया और पुलिस को देखकर वो फाहरी एक बदवाश रहलो गया उत्रणडर्ड में अंकिता हंडारी मर्डर केस में लगाता है। करेंगे और सुप्रिम कोड तक जाएंगे चांच को प्रभावित किया गया है सर एक्चली यहां पर इस्तानिय अतारे करता हैं बीजेपी के जो जो बंडल अच्छे हैं यहां पर बीजेपी के उनके दौरा जो यहां के मानिय विदायक हैं उनको बंडल है करनी की कुसिस की और उन्होंने बदलब उन्से बंडल करके नरंडिश्यों फायां-पर-कोडवाल उसको फॉर्म करवाय उन्हों उन्हों क्या कुछ राजी मामला में करवाई नहों हो इस तरीके का को और हम अच्छावस्ति पर रहाद बचाव में लगे लेखपाल चंजरभूशन तिवारी का शर्फ छे दिन बाद मिला है। बताए जा रहा है कि मिट्टी से दबा हुआ लेखपाल का शर्फ बनामद हुआ। वही गट्टा की सुचना पर जली के अलादिकारी पहुँच हुआ और पुलिसर शर्फ को कबजन में लेकर पोस्मार्टन के लिए भीस दिया। खातरस कोत्वाली गेट शेतर के गाउं के धौली में हर्श फाइरिंग में आट महीने की नातिन की मौत का मामरा सामने आया है। म आज में मिजा हैं। चप्तित की दादी गाल बतायी जा रही है। जबता है हैं। झाल झाल